नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आप ही के अपने YouTube channel में। दोस्तों, आज हम आपके लिए बहुत ही जबरदस्त वीडियो लेकर आए हैं। इस दिशा में होगा मनी प्लांट तो आपके घर में चारों ओर से बरसने लगेगा धन। जी हाँ दोस्तों, हम अपने घर को सजाने और संवारने के लिए अलग अलग तरीके अपनाते हैं। अपने कमरे को अलग अलग लुक देने के लिए हम फर्नीचर को अलग अलग दिशा में रखते हैं। कई बार घर में रौनक लाने के लिए अपने घर में बहुत से पौधों को भी लगाते हैं। मनी प्लांट भी उन्हीं में से एक है। माना जाता है कि लोग अपने घरों में मनी प्लांट को लगाना बेहद ही पसंद करते हैं, क्योंकि इसके पीछे मान्यता है कि जिस प्रकार से मनी प्लांट वृद्धि करता है, उसी प्रकार से घर में धन आने की और घर में सुख समृद्धि आने की आवक बढ़ जाती है और घर में कभी भी धन की कमी नहीं होती है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि गलत तरीके से लगाया गया मनी प्लांट का पौधा एकदम उल्टा असर पैदा कर सकता है? मनी प्लांट के पौधे को रोज पानी दें तो कहा जाता है कि आपके घर में सुख समृद्धि हमेशा ही वास करती है। जितना पौधा वृद्धि करेगा, उतना ही घर के सदस्यों की किस्मत भी अच्छी होगी। वास्तुशास्त्र की माने तो दिशाओं का हमारी जिंदगी पर काफी बड़ा महत्व पड़ता है। मनी प्लांट के लिए केवल ईशान कोण ही सबसे उत्तम बताया गया है, यानी कि उत्तर पूर्वी दिशा, जो उत्तर और पूर्व के बीच की दिशा है, उसे ईशान कोण कहा जाता है, यानी उत्तर पूर्वी दिशा। यही दिशा सबसे उचित होती है मनी प्लांट को लगाने के लिए। इस दिशा में यह पौधा रखने पर आपकी नकारात्मक ऊर्जा को, जो कि आपके घर में समय-समय पर पैदा होती रहती है, जो बेहद ही नुकसानदायक होती है, इसका असर जातक की जिंदगी पर से और जातक के कमाए हुए धन और वैभव पे जो भी इसका गलत असर पड़ता है, उसे अपने अंदर लेकर उसे नष्ट कर देता है। वास्तुशास्त्र के मुताबिक मनी प्लांट के आग्नेय कोण यानी कि दक्षिण और पूर्व दिशा में स्थापित करना चाहिए। ये दोनों ही दिशा मनी प्लांट को लगाने के लिए सबसे उत्तम और प्रयुक्त मानी गई है। मनी प्लांट को लगाने के लिए यह दोनों ही दिशा सबसे उचित दिशा है। ऐसा करने से घर के सदस्यों को काफी पैसे की कमी नहीं होती है और काफी अधिक धन उसे मिलता है। यश और कीर्ति में बढ़ोतरी होती है। वैभव मान सम्मान से हमेशा घर भरा रहता है। इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि मनी प्लांट की बेल हमेशा ऊपर की ओर बढ़े, इससे घर के सदस्यों की मान और सम्मान में बढ़ोतरी होती है, जमीन जायदाद में बढ़ोतरी होती है। वहीं अगर जमीन के ऊपर फैली हुई बेल हो तो वह घर का अनिष्ट करने के लिए उपयुक्त मानी जाती है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में केवल इतना ही। कल फिर आपसे मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए दे में इजाजत, धन्यवाद। कमेंट बॉक्स में लिखते रहें जय बजरंगबली।